हेलो स्टूडेंट्स मेरा नाम है श्वेता स्वागत है आप सभी का मेरे इस यूटूब चैनल स्टूडी जोन में लिसनर्स आज के इस वीडियो में हम करिंसी बैंकिंग इन एक्सचेंज की यूनित थर्ड के बारे में पढ़ने वाले हैं जिसमें मैंने इसके यूनित थर्ड से रिलेटिट जितने भी टॉपिक से सारे कबर किये हुए हैं मैं ट्राय करूंगी कि इसको कम टाइम में आपको पूरा कम पूरा यूनित रिविशन करा दो तो इसमें मैं सबसे पहले जो टॉपिक पढ़ाने वाली हूँ वह है टाइप सब बैंक फिर सेंट्रल और कमर्शल बैंक का इसकी मीनिंग उसके फंक्शन रिजिनल रूलर बैंक क्या होते ही बैंकिंग और पो कोई चीज नहीं समझ में आती है नहीं क्लियर होती है तो आप मेरे कॉमेंट सेक्शन बता सकते हैं मैं उसको दुबादा से बना करके अप्लोड कर दूँगी और लिसनर्स अगर वीडियो अच्छी लगती है तो भी जरूर बताइएगा कि क्यों से हमें मोटिवेशन मिलती नए-ney वीडियो बनानी के लिए बाइये स्टार्ट करते हैं जैसा कि देख सकते हैं सबसे पहले bank यानि कि banks क्या मीनिंग होती है तो जो बैंक सब्द है वह Different leash के दोरह different lavorography different thrive से इसको define कि या गया है लेकिन एक क्या पर्शन एक कॉर्पोरेशन में जो क्या करता है फॉब्लिक से रिसीव करता है और पेबल ओंड डिमांड बाई चयक यह तो हम्संस्ट में प्रशिट भी कर सकते हैं मिन इसमें यह बोल आगे बेसिकली कि एक बैंक जो है कॉर्पोरेशन है जो की होल कर रखता है डिसीव वो financial institution है जो को money को accept करता है public से इस purpose से ताकि वो lend कर सके और invest कर सके उसको और बोला गया है कि इसमें हम इसमें से हम विद्रॉ कर सकते हैं चेक के द्वारा ड्राफ्ट के द्वारा या फिर किसी भी अधर चीज के द्वारा तो बहुत तरीके के banks होते हैं जिसे कि आप देख सकत bank, agricultural bank, exchange bank, or miscellaneous bank तो इसके बारे में बात करूंगी कि क्या क्या होते हैं तो commercial bank accept करता है small deposits public से और उसको huge capital में convert कर देता है और उसको क्या कर देता है borrowers को देता है short term period के लिए जो की एक साल से ज्यादा नहीं होते हैं ताकि उनके personal और business requirement fulfill हो सके I hope आपको clear हो गया होगा नेक्स इंडस्टियल बैंक से इंडस्टियल बैंक से इंडस्ट्री जो होती है सारे country की backbone होती है इसमें बहुत सारे capital की जरौत होती है और long term में तो और ज़्यादा जरौत होती है तो इसमें industrial requirements को पूरा करने के लिए industrial bank का establishment हुआ था नेक्स है आपका agricultural bank agricultural bank mostly two upon third part of India जो surrounded हैं वो भी एक agricultural country है तो infrastructure facility को available कराने के लिए और उसके resources को हमें finance की बहुत ज़्यादा जरौत पड़ती है नेक्स है आपका exchange bank अब exchange bank के बारे में बात कर लें तो major function इस bank का ये है कि ये international trade को promote करने का काम करता है नेक्स्ट आपका miscellaneous bank miscellaneous bank में कि अगर हमें लोगों के specialized और personalized needs को पूरा करना है तो हमें different kinds of bank के जरौत पड़ती है जो की अलग-अलग time पे arise होते हैं जैसे कि investment bank हो गया merchant bank हो गया universal bank हो गया ये सारी चीज़े तो ये इसमें basically बताए गया है आईए बढ़ते हैं आगे कुछ ऐसा कि listeners आप देख सकते हैं commercial bank के बारे में सबसे पहले मैंने discussion किया है commercial bank तो commercial bank basically होता क्या है तो commercial bank के बारे मैं पहले मैं आपको थोड़ी सी जनकारी देदू commercial bank largest bank in the country होती है ये बहुत ही बड़ी होती in the form of business area operation and number of depositors इसको समझने के लिए इसको दो पार्ट में डिवाइट कर दिया गया है लेकिन वह पार्ट में बात में बताऊंगी पहले मैं आप से commercial bank के बारे में बता दू कि ये बैंक जो होता है small deposit budgets accept करता है public से और उसको huge capital में convert कर देता है borrowers को देता है short term period के लिए जो की एक साल से ज्यादा के लिए नहीं होते हैं उनके personal और business की requirement को पूरा करने के लिए आगे है classification of commercial bank यानि कि कितने तरीके के होते हैं तो दो basis पर classify किया गया है on statutory basis और ownership basis तो statutory basis पे इसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया है non-ceduled bank यानि कि वह बैंक जो कि नहीं registered है as per two second schedule of RBH 1934 नेक्स है ownership basis पे बात कर ले तो banks को ownership basis पे public sector bank private sector bank और foreign bank में इसको क्या किया गया है classify किया गया है तो कुछ list है public sector bank के listeners मैंने सब नहीं दिया है बहुत सारे हैं जैसे कि SBI, State Bank of Hyderabad, State Bank of Beacon Air in Japan, Mysore, Patiala, Indoor और Allahabad Bank, Bank of Brother, B.O.I. Bank of India, CBIs I hope आपको CBI का तो मतलब पता ही होगा Central Bank of India फिर मैं basically जिसका full form बता देती हूं जिसका मैंने full form नहीं दिया है PMB Punjab National Bank है UBI United Bank of India या फिर Union Bank of India भी है तो I hope आपको यह चीज़ क्लियर हो गई होगी आगे बढ़ते हैं functions of Indian commercial bank यानि कि क्या क्या function हमारी इंडिया की commercial bank perform करती है तो basically जो इसमें functions दिये हुए है वो दो तरीके का function perform करती है पहला primary और दूसरा secondary तो primary में क्या perform करती है deposit को accept करती है loan देती है credit creation की facility होती है इसमें next है कि agency function और general utility function काम करती है तो अब इसके बारे में बात कर लेते हैं कि इसके functions के बारे में तो primary function में basically basic function commercial bank के आते हैं जो की main function होते है joint stock banks के listeners इसमें पहला जैसे दिया हुआ accepting of deposits इसमें बोला गया कि commercial banker different तरीके के deposits को accept करती है public से और जिसके पास surplus money होती है जैसे कि यह accept deposit saving account के form में हो सकता है current account के form में हो सकता है fifth deposit के form में हो सकत नेक्स्ट आपका lending loans यानि lending advancing loans कह सकते हैं तो इसमें basically क्या होता है कि capital जो generate होती है deposit के form में उसको अच्छे तरीके से invest कर दिया जाता है ताकि जो उससे interest हो वो depositors को मिल सके easily achieved हो सके next आपका credit creation हम जैसे कि जानते है कि commercial bank जो है बहुत ही vital role play करती है central bank के साथ in creating credit in the economy तो यह भी एक important role play करता है इसमें next आपका secondary function इसमें बताय गया है कि primary function के बाद commercial bank कुछ other banking facilities और service प्रवाइड करती है जो कि primary function को और भी अच्छे तरीके से चलने में help करते है तो पहला है agency function तो agency function का मतलब होता है कि वो सारी facilities और services customer को available कराना जो कि indirectly bank के inflow or outflow of money के उसमें होता है next है आपका general utility function इसमें बताया गया है कि agency function के साथ commercial bank क्या करती है बहुत सारे services भी प्रवाइड करती है जो कि general utility से related होती है next बात कर लेते हैं RBI की यानि कि Reserve Bank of India आप Reserve Bank of India क्या होती है इसके बारे बात करेंगी detail listeners यह आपका next topic है तो Reserve Bank of India की अगर मैं बात करूं तो RBI Central Bank of the country इस Central Bank के country की ना और जिसको RBI कहते हैं अपरेल 1935 को अंडर आर भी एक 1934 इसमें बहुत सारे efforts लगाए गये ताकि हम Central Bank को country में established कर सके लेकिन सक्सेश हमें का मिली 1935 में पहला effort जो था उस 1773 में लगाए गया वरिन हास्टिंग के द्वारा जो की गवर्नर थे बेंगॉल के उन्होंने इस्टैब्लिश किया क्या चीज जेनरल बैंक ऑफ जेनरल बैंक इन बैंक और बिहार बट वह सक्सीन नहीं हो पाए यह कुछ चीजे जिसके बारे में मैंने आप से discussion किया कि functions of RBI यानि कि कौन-कौन से RBI के functions है तो पहला है central banking function यानि कि कौन-कौन सा कारे करता है RBI तो central banking function के बारे में बात कर ले तो इसमें पहला हाता है monopoly of note issue यानि इसके पास monopoly है कि वह note issue कर सकता है यानि कि most important function है central bank का क्यों क्या करता है कि monetary standard की stability को maintain करके रखता है under section 22 of the RBI Act और इसके बस sole right होता है कि note issue कर सकता है सिर्फ एक रुपए के note को थोड़ करके coins को और small coins को छोड़ करके क्योंकि यह issue की जाती है ministry of finance government of India के द्वारा नेक्स है आपका bankers to the government bankers to the government यानि की और central bank की तरह वल्ड के और central bank की तरह के RBA भी fulfill करता है कुछ function जो की banker होता है central or state government का यानि की मतलब यह दोनों की help करता है next है आपका bankers bank इसको bankers bank की भी कहा जाता है कि सारे commercial bank कोपरेटी बैंक और foreign bank country के एक specific percentage of cash reserve के फॉर्म में मेंटेन करके रखते है आर बीए के साथ next आपका lender of the last resort यानि आर भी फुल्फिल करता है commercial bank की कुछ needs को short term loan दे करके against eligible securities next आपका controller of credit आप controller controller of credit का क्या मतलब है कि आर भी कंट्रोल करता है money supply को और price को stable रखने के लिए credit देता है और बहुत सारी economic country की economic condition को सही करने के लिए यह इसमें दिया जाता है next text में बोला गया है promotional function promotional function में listeners basically जो बताये गया है बहुत सारे function है इसमें भी तो मैं बात करूंगी इसमें तो पहला है agricultural finance याने कि इसमें जब से आर भी एक inception हुई आर भी ने advice किया और financial assistance को ताकि credit institution का development कर सके हर एक छेत्र में अग्रिकुल्च्रल हो चाया तो इसमें IFCI आया फिर दूसरा इसमें नेक्स्ट की नेक्स्ट है लिसनर्स industrial function जैसे की इसमें बताये गया है industrial function में ही basically जो है IFCI आता है IDBI आता है और IRBI आता है SFC आता है और CDB आता है यानि कि IFCI क्या होता है industrial financial corporation of India यह setup हुआ था 1948 में RBI के द्वारा ताकि यह medium and long term financial assistance industries को provide करा सके पिर आता है IDBI यानि कि industrial development of bank of India इसका मतलब यह established हुआ था mean financial institution की तरीके 1964 में ताकि यह इंडस्ट्री को finance दे सके और next है आपका RBI यानि कि industrial reconstruction bank of India industrial reconstruction bank of India 1985 में यह setup हुआ ताकि जो sick and closed industrial units है उनके survival के लिए इसको set up किया गया निकि for the survival of sick and closed industrial units तो इसको सही करने के लिए next है आपका SFC यानि कि state financial corporation के अंडर में इस act के जरीए 1951 state financial corporation bank का establishment हुआ ताकि हम जो medium और small skill industries है उनका development कर सके फिर आता है 1990 में Sydney was established यानि कि established किया गया इसको I hope आपको समझ में आ गया होगा next हम बात कर लेते हैं listeners तीसरे function के बारे में यानि supervisory function क्या के होते हैं तो पहला हुआ दिया है licensing of banks यानि कि statutory provision के according जितने भी company होती है उनको एक banking business इंडिया में setup करना होता है जिसको की license लेना पड़ता है आर बेस है तो license अप्रूब करने से पहले reserve bank उसको scrutinize करती है जहां पर minimum requirement capital की reserve की और asset की fulfill होनी चाहिए company के द्वारा वह देखती है कि है की नहीं नेक्स्ट है inspection of banks इसमें बोला गया कि RBI Reserve bank क्या करती है bank inspection करती है बहुत सारे aspects वे जैसे bank के organizational structure के बारे में branch के expansion के बारे में investment के बारे में credit portfolio के बारे में नेक्स्ट है आपका control over management या जितना पूरा management जो bank होता है वो administer किया जाता है reserve bank के द्वारा यह इसमें basically बोला गया है तो आई hope आपको चीज़े clear हो गई होंगी listeners मैंने इसको जदर detail में discussion ने किया है क्योंकि बहुत सारा था इसकी वज़ा से short time period में मुझे आपको revision भी कराना है आगे बढ़ते हैं achievements of RBI या कि क्या के achievements थे RBI के तो कुछ major achievements थे जैसे कि दिया है मैंने development of sound banking system पहला है यानि कि technology के changes से RBI भी क्या करती है कि efficient banking system country में available कराती है इस जैसे technology change होती है next banker to the government यानि कि जितने भी financial transaction है on behalf of central state government सारे सारे कौन manage करता है RBI manage करती है next regulator of credit यानि कि credit control के बहुत सारे methods के साथ RBI ने एक regulator of credit भी economy में लाया next आपका promotion of cooperative and ruler credit यानि major portion country का ruler area जहां पर large requirement होती है credit किया फिर किसी banking facility इसको required करें यानि provide कर आए नेस्ट है आपका promoting saving through institutionalization इसमें बोला गया है कि RBI ने promote के establish किया नए specialized financial institution agency ruler और urban area में ताकि banking facility को country के सारे quarter ने पहुंचाया जा सके यानि कि सब के तक पहुंचाया जा सके नेक्स्ट है failures of RBI यानि कि failures क्या क्या रहे है तो इंडिया एक vast country है और जहां पर two open third land area ruler का है इसलिए development is required at mass scale इसमें बोला गया है कि इसमें कुछ failures थे जैसे कि unable to control unorganized money market यानिके RBI issue करता है number of rules and regulation जिसमें उसको ताकि वो control कर पाए unorganized money market को लेकिन ये indigenous bankers के बारे में money landers के बारे में नहीं सोच पाता है क्योंकि डेट तक क्योंकि RBI banking facility प्रवाइड करता है country के सारे corner में तो इसलिए निक्स्ट है कि multiple interest rate unorganized market के existence की वज़ा से जो interest rate है वो common नहीं रह गया है यह place to place differ हो जाता है लोगो people to people differ है purpose to purpose differ है नेक्स्ट है पूर customer service अब पूर customer service जैसे कि banks का nationalization होने के बाद customer service इस सब में public banks में detroited हो गया है तो आई होब आपको यह भी clear हो गया हो नेक्स्ट है regional ruler bank regional ruler bank के बारे में बात कर लें तो बैंकिंग कमिशन 1972 विच वस कॉंसुटेद अंडर दी चेर्मेंशिप आप स्री आर्जी सराय रेकमेंडेड एस्टिशिंग मल्टी अजेंसी अप्रोच पूर मीटिंग दा क्रेडिक रूलर पूर एंड अल्टिमेटली गॉवर्मेंट फिंडिया सेट पाराद्वी फोर एक्स्टेंडिंग बैंकिंग फेसिलिटी तो डोलर एरिया अंदस प्रेशना जिसमें एक मल्टी एजेंसी अप्रोच को स्टाबलिश किया गया ताकि हम रूलर पूर जो लोग थे को क्रेडिट की रिक्वार्मेंट को पूरा करा सकें और गॉर्मेंट अफ इंडिया को भी जो की सेट अप की गई है और भी आरवी के द्वारा ताकि हम क्या करें बैंकि तो पहला है यह लिबरल क्रेडिट फैसलिटी देता है रूलर को इस पेसली जो इसमॉल और मार्जनालाइड फार्मर्स होते हैं अग्रिकल्च्रल लेबर्स होते हैं रूलर आर्टी सेट्स होते हैं और भी कर सेक्षिंज जो सुसाइटी की है उसको नेक्स है कि यह चीपर और एक्रेडिट प्रोइड करती है पीपल को जो की बैकवर्ड एरिया में रह रहे हैं उनको सेव करती है एक्स्प्रोइटेशन मानी लेंडर से जो जमींदार होते हैं ज्यादा आप लेकर के मतले में चार्ज करते थे आपको आपको पता ही होगा पहले की टाइम पे नेक् की स्पिरेट को भी प्रोमोट करती है जनरेट करती है नियू एवेन्यू इंप्लाइमेंट के लिए इंटिग्रेट करती हो अब्जेक्टिव सब रूलर बैंकिंग बिस्नेस नेक्स बात कर लेते हैं फीचर्स या निकली आरवी के कुछ फीचर्स थे कि रिजनल रूर बैं सब्सक्राइब आरवी क्या क्या वीकनेस इसके तो जैसे कि आप लिसनर्स स्क्रीन पर देख रहे हैं बिसिकली मैंने तीन इसके वीकनेस के बारे में डिस्कुशन किया हुआ है तो पहला है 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 स्टी एंड लैक कॉर्डिनेशन इन ब्रांच एक्सपेंशन यानि की ब्रांच एक्सपेंशन है रिजनल रूलर बैंक का वह हैस्टी होता है और इसमें कॉर्डिनेशन की कमी होती है जिसकी वज़ए से ब्रांच को एक्सपेंड करने में डिस्पारिटी आती है नेक्स्ट आपका एक्जिस्टेंस ओफ ओवर्डियूस यह सही है रेड लाइन आ पूर फानेंशल हेल्थ से जो की हमारे जोग्रीफिक कबरेज को दर्साता है इसमें बैसिकली लॉस भी एक तरीके का इसका वीक्नेस ही है नेक्स्ट बात कर ले नेक्स्ट है लिसनर्स इबैंकिंग यानि की इसका फुल फॉर्म जो है वह होता है एलेक्ट्रानिक करते हैं और टेलीफोन के दौरे कंप्यूटर के दौरा चाहिए मतलब किसी भी हमने इंट्रक्शन के जरीए तो उसी को में बैंकिंग करते हैं यानि कि जैसे कि हम जानते हैं कि इंटरनेट के थौरा तुरू जो भी आजकल जो ट्रांजिक्शन हो रहे हैं वह सारे सारे करता है से नेज़र यह ने लग जैसे अ क्यों सबस्सक्राशल करता है जुछ है जहां करसके अपने लिए कर सकते हैं. इंटरनेट बैंकिंग की बात करें तो कस्तुमर banking services provide कराता है और इंटरनेट बैंकिंग से साफसिदी से मतलब यह कि जो भी यह financial and non-financial transactions को online conduct कराता है mobile banking. mobile banking almost all banks have developed smartphone applications that enable you to finish transaction at the touch of a button हम सब जैसा कि जानते हैं कि mobile banking जैसे कि जितने भी बैंक से हो सब के स्मार्टफोन एप्लिकेशन प्रवाइड कर चुके हैं ताकि आपके एक बटन पर क्लिक करते ही आपके जो भी transaction से हो सकते हैं आपको ज़्यादा paperwork नहीं करना पड़ता है यूजर्स के लिए कि वो financial activities कर सके जो लोग बैंक नहीं जा पाते हैं अपने bank account को एसस कराने के लिए तो वो क्या कर सकते हैं किसी भी time घर बैठे बैठे वो अपना काम कर सकते हैं तो ये customers के लिए convenience हो जाता है banking system create कर लेते हैं वो virtual banking system that may be assist from any location at any time इन्हीं घर बैठे बैठे हो कभी भी किसी भी time हो अपने banking system को create कर सकते हैं वो लगे है कि बहुत सारे region से कि banking holiday prevent करती है transfer of the money की transfer की जैसे कि अगर services offer करे around the clock 365 days a year तो online banking system में ज्यादा easy हो जाता है क्योंकि ये issues को resolve कर देती है जो की customer face करता है पहले के previous banking system में कोई need नहीं होती की line लगानी पड़े money transaction और deportation के लिए next बोला गया है इसमें listeners की faster service यानि की people don't have to wait in line to pay their bills or transfer money bank thanks to the system which offer quick services interest instant money transfers between accounts are possible with internet payment options इसमें basically बोला गया है की e-banking की वज़े से हमें faster services provide होता है लोगों को wait नहीं करना पड़ता है line नहीं लगाना पड़ता है किसी bill को payment करने के लिए money को transfer करने के लिए इस system कता हैं क्यों कहा गया है क्योंकि ये quick service provide करती है instant money transfer हो सकता है account के बीच में possible हो जाता है internet payment options के जरिए आई होप आपको ये भी clear हो गया हो next listeners higher interest rate यानि कि online banking service क्या करती है offer करती है users को higher interest rate और ये decrease करती है operational cost of bank को ताकि वो better interest rate consumer deposits को provide करा सके next service quality भी provide करती है यानि कि ये client service को raise करती है online banking में payment करना बहुत ज़्यादा असान होता है secure होता है effortless होता है और e-banking apps का use करके customer क्या कर सकता है जितने भी account related transactions उसको track कर सकता है next app का 24 into 7 facility यानि कि बोलागे customer e-banking services का 7 days a week यानि कि एक सब्ता में 7 दिन और 24 घंटे एक दिन में use कर सकता है customer अपनी banking services को assess कर सकता है products at anytime from any location किसी भी टाइम पर किसी भी location है so listeners I hope आपको समझ में आ रहा होगा जो भी मैं बताने कोसिस कर रही हूँ पर जो भी मैं नहा हूँ